Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी का स्वागत। मेरा नाम है निधि। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं हरियाणा की खट्टर सरकार को लगे एक बड़े झटके के बारे में। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने हरियाणा सरकार के 75% Job Reservation को, जो कि केवल लोकल्स के लिए था, मतलब रेसिडेंट्स के लिए था, उसको खारिज कर दिया गया है। High कोर्ट के द्वारा कहा गया कि ये गैर संवैधानिक है और ये डिस्क्रिमिनेटरी है, इसको लागू नहीं किया जा सकता। तो मतलब ये जो हरियाणा का लॉ था जिसमें 75% कोटा मिल रहा था Private Jobs में रेसिडेंट्स को, उसको हाई कोर्ट ने क्वॉश कर दिया है। एग्जैक्टली क्या था ये, इसमें क्या प्रावधान थे, ये जो एक्ट था इसमें क्या-क्या कहा गया था, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करते हैं। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन आप देख सकते हैं। दोस्तों, ये मेरा Telegram चैनल है जहां पर आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं किसी भी अपने डाउट, क्वेरी या कंफ्यूजन को लेकर। I will be happy to resolve that. अगर आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आपको यूज़ करना होगा मेरा कोड ND10। Description box में एक फॉर्म दिया है, उस फॉर्म को फिल दी, फिल कर दीजिएगा और ND10 code डालना मत भूलिएगा दोस्तों। चलिए, Unacademy का एक ऑफलाइन सेंटर बहुत ही जल्दी प्रयागराज में शुरू होने वाला है, जहां से आप अपनी आईएएस की जर्नी शुरू कर सकते हैं Unacademy के साथ। इस सेंटर में एडमिशंस ओपन है for GS foundation batch 25-26। Batches हमारे प-, 15 दिसंबर से शुरू हो रहे हैं। एनरोल आपको करना है 30 नवंबर से पहले। यहाँ पर आपको अर्ली बर्ड ऑफर भी मिलने वाला है, जहाँ आप जो भी 100 पहले स्टूडेंट्स होंगे जो एनरोल करेंगे इस बैच के लिए, उनको 40% तक फीस में डिस्काउंट मिलेगा। दोस्तों, अगर आप कोई भी और जानकारी चाहते हैं तो आप इस सेंटर पर भी जा सकते हैं जिसका एड्रेस यहाँ दिया गया है, या फिर आप इस फ़ोन नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं अपने डाउट्स और क्वेरीज के साथ। चलिए बात करते हैं न्यूज़ की। तो पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने शुक्रवार यानी कल 75% जो डोमिसाइल रिजर्वेशन था लोकल्स के लिए Private Sector Jobs में, उसको गैर संवैधानिक घोषित कर दिया है कि ये बिल्कुल गैर संवैधानिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है और ये डिस्क्रिमिनेटरी भी है। क्यों ऐसा कहा गया है इसके बारे में बताती हूँ आपको। सो, जो डिवीजन बेंच थी कोर्ट की, उसने कहा कि Haryana state employment of local candidates act 2020, ये वो कानून है जिसको गैर संवैधानिक घोषित कर दिया है। ये कहा गया है कि ये वायलेटिव है पार्ट 3 का संविधान के। पा-, पार्ट 3 क्या है आपका? फंडामेंटल राइट्स। ये फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन करता है, जिसके चलते ये क्या हो गया है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल इसको घोषित कर दिया गया है। ये अधिकार जो होता है कोर्ट के पास, वो आर्टिकल 13 में दिया गया है, जहां पर जुडिशरी, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट किसी भी लेजिस्लेटिव लॉ एक्ट को या एग्जीक्यूटिव एक्शन को नल एंड वॉइड घोषित कर सकते हैं यदि वो वायलेट करता है पार्ट थ्री को हमारे संविधान के। फंडामेंटल राइट्स में आर्टिकल थर्टीन इसके बारे में बात करता है, जिसमें जुडिशियल रिव्यू का प्रावधान भी दिया गया है। ये क्लियरली मेंशन नहीं किया गया है कि जुडिशियल रिव्यू होगा, लेकिन जब ये नल एंड वॉइड घोषित करने के बारे में बात करते हैं तो ये जुडिशियल रिव्यू ही होता है। एक्सप्लिसिटली नहीं लिखा गया है, लेकिन इसमें implicitly it means judicial review. ठीक है, जो ये एक्ट है जो कि पास किया गया था 2021 में, इसमें मैंडेट किया गया था कि पिछहत्तर प्रतिशत तक वैकेंसीज जो होंगी प्राइवेट सेक्टर जॉब्स की, जिसमें सैलरी कंडीशन रखी गई थी कि सैलरी तीस हज़ार से कम होगी, मतलब तीस हज़ार से कम सैलरी वाली जो जॉब्स होंगी उनमें पिछहत्तर प्रतिशत रिजर्वेशन दिया जाएगा डोमिसाइल्स को, मतलब जो लोकल रेसिडेंट्स हैं हरियाणा के। ठीक है, इसके पीछे कुछ तर्क भी दिए गए हैं जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो जो एक्ट है जो पास की गई थी हरियाणा असेंबली के द्वारा नवंबर 2020 में, और इसको गवर्नर की असेंट मिल गई थी मार्च 2021 में जब ये लागू हुई। ये एक तरह से ब्रेन चाइल्ड मानी जा रही थी ऑफ जननायक जनता पार्टीज, जिस जो कि बीजेपी की अलाय है अभी समय हरियाणा राज्य में, और उनके जो लीडर हैं दुष्यंत चौटाला जी, जो फिलहाल डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर भी हैं, उनकी ये ब्रेन चाइल्ड मानी जा रही थी। ठीक है, काफ़ी महत्वपूर्ण माना गया और कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल मैं कह सकती हूँ मूव भी है, क्योंकि 2024 में इलेक्शंस ड्यू हैं हरियाणा में। ठीक है, तो कहीं ना कहीं एक particular section of the society को अपीज करने के लिए भी इस तरह का ये लॉ लाया गया था, जिसको फाइनली अब खारिज कर दिया गया है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, गैर संवैधानिक घोषित कर दिया गया है। ना यहाँ पर ये कहा गया था कि ये मतलब इस एक्ट के द्वारा कि जो रिजर्वेशन दिया जा रहा है, एक बहुत महत्वपूर्ण प्रॉमिस था जो कि चौटाला, मिस्टर चौटाला ने किया था 2019 असेंबली इलेक्शन से पहले, जिसको इन्होंने एक्चुअली 2021 में एज एन एक्ट पूरा भी किया, लेकिन ये तो संविधान के विरुद्ध हो गया, संविधान के अगेंस्ट हो गया। ऑब्जेक्टिव क्या बताया गया इस एक्ट का? अब ऑब्वियसली सरकार ने इसको जस्टिफाई भी किया, जस्टिफिकेशन भी दिया गया। तो ये कहा गया कि इस एक्ट को लाया गया था क्योंकि जब इन्फ्लक्स होता है ना माइग्रेंट्स का, competing for low paid jobs, जब बाहर के जो राज्य हैं वहाँ से इन तीस हज़ार से कम सैलरी वाली जो जॉब्स हैं, लो पेड जॉब्स जो हैं, उसके लिए जब लोग आते हैं, माइग्रेंट्स जब आते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट डालता है लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर पर, लोकल हाउसिंग पर, और इससे जो स्लम्स हैं उनमें बढ़ोतरी होती है, क्योंकि बहुत सारे लोग आ जाते हैं लो पेड जॉब्स के लिए बाहर वाले राज्यों से। अगर यहाँ पर दिख रहा है कि you know jobs create हो रही हैं। अब हरियाणा में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आईटी हब भी है गुरुग्राम, जहाँ पर आसपास के राज्यों से लोग आते हैं जॉब करने। तो बेसिकली ये कहा गया कि इसकी वजह से, क्योंकि लो पेड जॉब्स हैं, तो तीस हज़ार से कम की जॉब के लिए लोग आएंगे तो रहने खाने की दिक्कतें होंगी, जो you know local infrastructure है, हाउसिंग है, उस पर एक प्रभाव पड़ेगा और सही कहीं ना कहीं स्लम्स में एक तरह से बढ़ोतरी देखी जाएगी, स्लम्स क्रिएट हो जाएंगे। ये जस्टिफिकेशन था। इसके अलावा एक और जस्टिफिकेशन दिया गया इस बिल को लाने के लिए, ये कहा गया कि अगर लोकल कैंडिडेट्स को प्रेफरेंस दी जाएगी लो पेड जॉब्स में, तो ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि ये सोशली, इकोनॉमिकली और एनवायरमेंटली डिजायरेबल है। क्योंकि जो सामाजिक और आर्थिक और जो भी पर्यावरण संबंधी जो भी मतलब जो हाउसिंग है, इंफ्रास्ट्रक्चर एटसेट्रा, इन सब के लिए आवश्यक है, इसलिए किया जा रहा है। और ये किया जा रहा है in the interest of general public, आम जनता के लिए। ठीक है, आम जनता के लिए ऐसा ये बिल लाया जा रहा है, ये एक्ट लाया गया है। ये हरियाणा सरकार का तर्क था इस संबंध में। ऑब्जेक्शंस क्या आए भाई? ऑब्जेक्शंस यहाँ पर ये आए, जो पिटिशनर्स थे उन्होंने कहा कि हरियाणा गवर्नमेंट जो है वो चाह रही थी इंट्रोड्यूस करना सन ऑफ सॉइल्स पॉलिसी, कि जो अपने लोग हैं वही उन्हीं को जॉब्स मिले, जो कि कहीं ना कहीं जो एम्प्लॉयर्स हैं और जो नागरिक हैं इस देश की, उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट को वायलेट करता है। नाउ ये वायलेट कर रहा है फंडामेंटल राइट को। In the comment section can you tell me which right is being violated here, जहां पर एम्प्लॉयज और सिटीजन्स की राइट वायलेट हो रही है जब लिमिटेड एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है, जब लिमिटेड मतलब लिमिट कर दिया गया कि केवल जो डोमिसाइल है उनको ही यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। हाँ, हरियाणा सरकार ने कहा कि आर्टिकल 15(1 के अंडर जो फंडामेंटल राइट है वहां पर डोमिसाइल वाली कंडीशन लागू हो सकती है, लेकिन 75% तक रिजर्वेशन देना भी जायज़ नहीं है। ये यहाँ पर क्लैरिफाई किया गया, जिसमें पिटिशनर्स ने कह दिया कि भाई ये फंडामेंटल राइट्स का जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स हैं उसका वायलेशन हो रहा है। ठीक है, in the comment section you have to tell me which fundamental right is being violated with this son of soils policy of Haryana government. ठीक है, यहाँ पर उन्होंने ये भी कंटेंट किया, जो पिटिशनर्स थे उन्होंने ये भी कहा कि जो प्राइवेट सेक्टर की जॉब्स होती है ना, वो बेसिकली उनका जो मतलब वो सोनली किस पर बेस्ड होती है, जो एम्प्लॉय है उसके टैलेंट और एनालिटिकल ब्लेंड ऑफ माइंड पर, भाई वो कितना सक्षम है, कितना उसमें वो उसकी क्या कैपेबिलिटीज़ हैं, क्या उसकी एबिलिटीज़ हैं, उसके बेसिस पर होती है प्राइवेट सेक्टर की जॉब। और अगर इस तरह का रिजर्वेशन आएगा तो कहीं ना कहीं ये बेसिक प्रिंसिपल ऑफ मेरिट जो है उसको भी वायलेट करेगा, तो ये बिल्कुल भी सही नहीं है। ये ऑब्जेक्शंस थे, जिसके बाद ऑफकोर्स कोर्ट ने इस ऑब्जेक्शन को माना। अब क्योंकि मैंने आपको शुरुआत में बताया कि ये कहीं ना कहीं कुछ सेक्शन ऑफ सोसाइटी को अपीज करने के लिए थे, ये पॉलिटिकल हम कह सकते हैं कि प्रोमिसेस थे, जिसके बाद ये लॉ बनाया भी गया, अब खारिज हो गया है। तो ऐसा लग रहा है कि ये Manohar Lal Khatter लेड जो गवर्नमेंट है उसके लिए एक बड़ा मेजर सेटबैक है ना। ये जो डिसीजन है एक तरह से बहुत बड़ी डिफीट मानी जा रही है Manohar Lal Khatter सरकार की, जिन्होंने इस लॉ को इनैक्ट किया था कंसोलिडेट करने के लिए votes of the local populace, जो आम जनता है ना, जो लोकल लोग हैं, उनको अपीज करने के लिए, उनकी वोट्स को you know consolidate करने के लिए, पर्टिकुलरली द जाट कम्युनिटी।
ठीक है, मैं आपको बता दूं हरियाणा के जो असेंबली इलेक्शंस हैं वो एक्सपेक्टेड है 2024 में। अब इस लॉ के गैर संवैधानिक घोषित होने के बाद जो 75% का रिजर्वेशन है वो तो अब खारिज हो गया है। अब इसके बाद ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि अक्टूबर 2024 में इलेक्शन का रिजल्ट क्या आता है, क्योंकि एक मेजर प्रॉमिस था ये एम्प्लॉयमेंट का और लोकल्स को जॉब दिलाने का। आपकी इस बारे में क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Description box में जो फॉर्म दिया गया है उसको फिल करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों। So that will be all from my side. I hope you like it. God bless, take care, bye bye.
Unacademy. Let's crack it.